Rowlatt Act को one of the most controversial legislative bills माना जाता है, जिसको ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इंडियंस के सिविल लिबर्टीज को कर्ब करने के लिए इनैक्ट किया था। Rowlatt act की वजह से Jalianwala Bagh मैसेकर हुआ था। अभी हाल ही में प्रधानमंत्री ने Jalainwala Bagh को इनॉग्रेट किया है, इसको फिर से रिनोवेट किया गया है। Indian national movement के लिए Jalianwala Bagh massacre one of the saddest day है, लेकिन इसके बाद ही Indian national movement पूरी तरह से ट्रांसफॉर्म भी हो गया। आइए जानते हैं इसके डिटेल्स। Rowlatt act का ऑफिशियल नाम है Anarchical and Revolutionary Crimes Act. इसको लाया गया था Defence of India Act nineteen fifteen को रिप्लेस करने के लिए। क्यों लाया गया था? पहले विश्व युद्ध के दौरान ब्रिटिश गवर्नमेंट ने काफी सारे लॉज पास किए थे, उनको इमरजेंसी लॉज कहा गया था, ताकि उनके पास ज्यादा से ज्यादा पावर हो सके किसी इमरजेंसी सिचुएशन को डील करने के लिए। विश्व युद्ध जब समाप्त हो गया तो डिमांड्स आने लगी कि इन इमरजेंसी लॉज को हटाया जाए, लेकिन ब्रिटिश गवर्नमेंट को ये भी डर था कि इस डिमांड के साथ साथ Indian national movement है वो भी जोर पकड़ता जा रहा है, तो उन्होंने एक कमेटी बैठाई under Sir Sidney Rowlatt on seditious activities. इनके ही रिकमेंडेशन पे ये Rowlatt act बना, इसलिए इनके नाम पे ही है ये Rowlatt act. ऑफिशियल नेम है Anarchical and Revolutionary Crimes Act. इस एक्ट ने ब्रिटिश गवर्नमेंट और पुलिस को इनॉर्मस पावर दिए, बहुत ज़्यादा पावर दे दिए to arrest anyone suspected of seditious activity. Sedition क्या है? जब गवर्नमेंट के अगेंस्ट कोई एक्टिविटी होती है तो ब्रिटिश गवर्नमेंट उसको सेडिशन कहती थी। अभी सेडिशन के अलग डिफिनीशंस हो गए हैं। सेडिशन को डिटेल से जानने के लिए लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, मैंने वीडियो बनाया है उस पर। क्या था Rowlatt act में? The act gave the government authority to arrest any suspected person without a warrant and detain him or her for up to two years without a trial. जैसे इमरजेंसी सिचुएशन में पुलिस के पास पावर थी कि किसी को भी अरेस्ट कर सकता है, इस एक्ट के बाद एनी टाइम अगर कोई पर्सन सस्पेक्टेड है तो उसको अरेस्ट किया जा सकता है बिना किसी वारंट के। ये दरअसल एक तरीका था नेशनलिस्ट लीडर्स या फिर जो रिवॉल्यूशनरीज थे उनको अरेस्ट करने का बिना किसी वारंट के, केवल सस्पिशन के आधार पे, संदेह के आधार पे। और इस तरह से उनको दो साल तक अरेस्ट करके रखा जा सकता था विदाउट ट्रायल, बिना ट्रायल हुए। तो ट्रायल नहीं होगा, प्रूफ नहीं हो पाएगा कि सही है या गलत है। This act also took away people's right to legal discourse, यानी कि वो कोर्ट नहीं जा सकते थे अगर उनको अरेस्ट कर लिया गया है। And suspended the constitutional right to habeas corpus. Habeas corpus क्या है? जब किसी को बगैर किसी रीजन के या फिर बिना बताए अरेस्ट कर लिया जाता है तो उनके पास एक कॉन्स्टिट्यूशनल राइट होती है कि वो डिमांड करें कि उनको प्रोड्यूस किया जाए, सामने में लाया जाए। ऐसा नहीं कि उनको कहीं अरेस्ट करके प्रिजन में भेज दिया जा रहा है। लेकिन ये हेबियस कॉर्पस भी सस्पेंड कर दिया गया था। The Rowlatt Act was an extension of the emergency law in the aftermath of the First World War. जैसे मैंने बताया, इमरजेंसी लॉज जो आए थे फर्स्ट World war के दौरान, उनको ही एक तरह से ये लॉ रिप्लेस कर रहा था। The act also meant severe limitations on free press and gave the police undue right to search public and private spaces without a warrant. जो भी प्रेस चल रही थी उन पे रेड कर सकती थी पुलिस बिना बताए, छापा मार सकती थी, सीज कर सकती थी। तो ये एक तरह से फ्री प्रेस पे लिमिटेशंस था। And there was an indefinite ban on public gatherings of any nature. यहाँ से ही पॉइंट आता है कि किस तरह से मैसेकर हुआ Jalianwala Bagh में। इस ड्रेकोनियन एक्ट के अगेंस्ट महात्मा गांधी ने सत्याग्रह शुरू किया, रॉलेट सत्याग्रह। ये एक पीसफुल सिविल डिसोबीडियंस Movement था जिसमें इस एक्ट के अगेंस्ट पीसफुल प्रोटेस्ट किए जाने थे। उन्होंने नेशन वाइड लॉन्च किया इसको ऑन
Sixth April nineteen nineteen.
Committee कब बनी थी? सिडनी रॉलेट की नाइनटीन सेवनटीन में बनी थी। एक्ट नाइनटीन नाइनटीन में आया। मार्च में ये बिल आया था। काफी अपोजिशन के बाद ये बिल आया था। जो इंडियन अनऑफिशियल मेंबर्स थे लेजिस्लेटिव असेंबली में, उन्होंने काफी प्रोटेस्ट किया था। जैसे कि मोहम्मद अली जिन्ना ने रिजाइन कर दिया था लेजिस्लेटिव असेंबली से और उन्होंने ब्रिटिश पावर के डिक्टेटरशिप को क्रिटिसाइज भी किया था। लेकिन फिर भी बिल पास हो गया और महात्मा गांधी ने फाइनली लॉन्च किया। लेकिन लेकिन विश्व युद्ध के दौरान जो इंडियंस की इन्वॉल्वमेंट थी और उनके साथ जो व्यवहार किया गया था, इससे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा था। खासकर Punjab में काफ़ी ज़्यादा लोगों ने पार्टिसिपेट किया था World war में, ब्रिटिश आर्मी में वो लड़े थे। लेकिन जैसा ट्रीटमेंट उनके साथ किया गया था और बाद में जो लिबर्टीज कर्ब किए जा रहे थे, तो वहाँ पे और ज़्यादा गुस्सा था Punjab में। इसीलिए ये जो Movement महात्मा गांधी ने लॉन्च किया था, ये पीसफुल नहीं रह सका और जल्द ही वायलेंट हो गया। राइट्स हर जगह होने लगे। इस राइट्स को देखते हुए महात्मा गांधी ने Movement को कॉल ऑफ कर दिया। लेकिन इतनी जल्दी सब जगह कम्युनिकेशन उस समय होना पॉसिबल नहीं था। इसी प्रोटेस्ट के दौरान कई प्रोमिनेंट लीडर्स जो थे कांग्रेस के, उनको अरेस्ट कर लिया गया, जैसे सत्यपाल, सैफुद्दीन किचलू, ये Punjab के लीडर्स थे। इन सबको देखते हुए Punjab में मार्शल लॉ लागू कर दिया गया। मार्शल लॉ का मतलब था कि चार से ज्यादा लोग इकट्ठे नहीं हो सकते, असेंबल नहीं हो सकते प्रोविंस में। अब तेरह अप्रैल नाइनटीन नाइनटीन Jalianwala Bagh मैसेकर का दिन, उस दिन क्या हुआ? ये दिन बैसाखी का दिन था। बैसाखी के दिन मेला लगता था Punjab में और बहुत सारे लोग बहुत दूर दूर से आकर के वहाँ पे इकट्ठा होते थे, खासकर इस पार्क में, Jalainwala पार्क में। इसी पार्क में एक पीसफुल प्रोटेस्ट भी ऑर्गेनाइज किया गया था अगेंस्ट Rowlatt act और जो कांग्रेस लीडर्स रॉन्गफुल अरेस्ट हुआ था उसके अगेंस्ट भी। अब इस पार्क में प्रोटेस्टर्स तो थे ही कुछ, लेकिन साथ ही साथ कई सारे ऐसे लोग भी थे जो कि बैसाखी मनाने आए थे और इनोसेंट लोग थे, बच्चे औरतें वहां पे इकट्ठा हुए थे। अब इतने सारे लोग इकट्ठा थे, जनरल डायर को मौका मिल गया, उन्होंने सारे एंट्री पॉइंट बंद करा दिए and open fire on peaceful gathering. कहा जाता है कि इस मैसेकर में चार सौ से ज्यादा सिविलियन जाने गई थी और लगभग बारह सौ से ज्यादा लोग इंजर्ड थे। काफी ज्यादा हंगामा हुआ इस पे, बहुत लोगों ने क्रिटिसाइज भी किया इसको। महात्मा गांधी ने अपना कैसर हिंद का टाइटल गिव अप कर दिया, रविंद्रनाथ टैगोर ने अपना नाइटहुड गिव अप कर दिया। इन सबको देखते हुए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने एक इंक्वायरी बैठाई अंडर लॉर्ड विलियम हंटर, इसीलिए इसको कहते हैं हंटर कमीशन। इसमें कुछ इंडियन मेंबर्स भी थे। हंटर कमीशन ने अपना रिपोर्ट फाइनली मार्च नाइनटीन ट्वेंटी को प्रेजेंट किया, जिसमें जनरल डायर के डिसीजन को और एक्शन को कंडेम किया गया, लेकिन कोई भी एक्शन उनके अगेंस्ट नहीं लिया गया। यहाँ तक कि कुछ लोगों ने जनरल डायर को सपोर्ट करने के लिए एक फंड भी इकट्ठा किया और एक तरह से उनको अवार्ड किया गया। जनरल डायर के अगेंस्ट कोई भी पेनल्टी या कोई भी डिसिप्लिनरी एक्शन नहीं लिया गया। इसीलिए इंडिया बार बार ये डिमांड करती है कि Jalianwala Bagh मैसेकर के लिए ब्रिटेन माफी मांगे। कनाडा के पीएम जस्टिन ट्रूडो जब यहाँ आए थे तो उन्होंने इसके रिगार्डिंग माफी मांगी थी, लेकिन ब्रिटेन से अभी तक कोई माफी इसके रिगार्डिंग नहीं आई है। टाइमलाइन क्या था एक बार फिर से देख लेते हैं। उन्नीस सौ सत्रह में आया जस्टिस सिडनी रॉलेट के अंडर सेडिशियस एक्टिविटीज के रिगार्डिंग एक कमेटी, उनके रिकमेंडेशन पे बना Rowlatt act, जो कि नाइनटीन नाइनटीन में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने पास किया under the name of Anarchical and Revolutionary Crimes Act. इसके अगेंस्ट में अप्रैल नाइनटीन नाइनटीन में महात्मा गांधी ने रॉलेट सत्याग्रह लॉन्च किया, लेकिन ये काफी जल्दी वायलेंट हो गया तो उन्होंने सत्याग्रह वापस ले लिया और थर्टीन अप्रैल नाइनटीन नाइनटीन को हुआ हमारा ट्रॉमेटिक Jalianwala Bagh मैसेकर। फिर अक्टूबर नाइनटीन नाइनटीन में हंटर कमीशन आया और नाइनटीन ट्वेंटी टू में फाइनली Rowlatt act को रिपील कर दिया लॉर्ड रीडिंग ने। So this was all about Rowlatt Satyagraha. Video कैसी लगी कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा और मिलते हैं अगली वीडियो में। Thanks for watching.